Hello everyone, KR's Avenue में आपका स्वागत है। और ये है एक गरम सूट जिसके कुर्ते की लंबाई काफ़ी लंबी है और मुझे बनानी है सलवार बिना बेल्ट की बनाऊंगी और सादी सलवार बनाऊंगी इसकी और कम घेर की, क्योंकि लंबा कुर्ता है, लंबे कुर्ते में ज़्यादा घेर की सलवार नहीं चाहिए। और बेल्ट ये कपड़े की देखिए मैंने चार तय कर ली है। ये चार तय करने के बाद जितनी हमको लंबाई लेनी है उसमें प्लस तीन इंच कर दिया है। और मोहरी जितनी लेनी है, मोहरी मुझे चाहिए चौदह इंच, तो चौदह इंच के ऊपर ये सात इंच पे निशान लगा के डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा रख लिया है। और आसन लंबाई रखी है सीट का तीसरा प्लस तीन इंच आसन लंबाई रख के, और इसको तिरछा मिला दें, डेढ़ दो इंच की दूरी तक छोड़ दें इसको और फिर गोलाई से दे दें, हमारी सलवार तैयार। और इसमें करूंगी गुम सिलाई, गर्म सलवार है, धागे नहीं निकलेंगे और बिल्कुल सादी रहेगी, कम घेर की रहेगी। ये देखिए सिर्फ बहुत ही आसान है, चार तय करो, फोल्ड करो, मोहरी का आधा लो। और ये मैंने कैसे कटिंग ली है, बंद तरफ से मैंने कपड़ा छोड़ दिया है, ये ये सारा कपड़ा इसमें आ जाएगा। खुली तरफ से नहीं लिया है क्योंकि दो पीस में होता। अब जितना ये टुकड़ा बचेगा तो छोटे बच्चे का इसमें कुछ भी आपका बन सकता है, पजामा बन सकता है, कुछ भी आप बना सकते हो, उसकी शर्ट बना सकते हो, कोई और चीज बना सकते हो, आप कुछ भी बना सकते हो। तो इसकी मैं कटिंग कर लेती हूँ। ये सलवार कटकर हो गई तैयार। और ये गोलाई देने के कारण इसलिए दी है ताकि इसमें म्यानी ना लगानी पड़े और ये किनारी है तो धागे भी ना निकले। सिर्फ इधर मैं गुम सिलाई कर दूंगी तो धागे निकलने का सवाल ही नहीं है। और पहले इधर टांका लगा दूंगी फोल्ड करके, तो इसके भी धागे नहीं निकलेंगे। और ये कपड़ा बच गया हमारा, देखिए ये डबल में है और ये पूरा एक साथ बच गया है, तो इसमें हम कुछ भी बना सकते हैं। हेलो एवरीवन, जो ये सलवार कटिंग की थी हमने वो हो गई है पूरी। और ये देखिए गुम सिलाई कर दी है ताकि हमारे धागे ना निकले। अब इसमें इंटरलॉक की कोई ज़रूरत नहीं है। ये गुम सिलाई कर दी है पूरी सलवार के अंदर पांचे से लेके, और ये तैयार हो गई है सलवार हमारी। बिल्कुल सिंपल से पांचे बनाए हैं मैंने इसके। ये पूरी सलवार सिलकर हो गई तैयार। और अब करूँगी, बिल्कुल सिंपल सलवार है, कोई बेल्ट नहीं है इसमें, कुछ नहीं है, सादी सलवार बनाई है, चार तक करके कटिंग की है ये, और मैंने दिखाई है कटिंग आप लोगों को। और अब कटिंग करेंगे इसका कुर्ता। ये है आस्तीन, ये सब कपड़े जुड़े हुए थे, ये आस्तीन के पीस हैं दो, ये निकाल लिए हैं अलग, और ये दो पार्ट हैं आगे के और पीछे के। इसमें इस टाइप का बॉर्डर है, ये बाहर आगे पीछे ये बॉर्डर है इसके अंदर। और अब इसका कुर्ता कटिंग करूंगी और इसकी सिलाई करेंगे हम।
ये सूट सिलकर हो गया है तैयार। हमारा सिंपल गोल गले का, छोटे गले का बनाया है। और जिसको भी कटिंग स्टिचिंग देखनी है, फुल कटिंग स्टिचिंग मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आप लोगों को। तो सलवार का भी उसमें भी अलग से मिल जाएगा और कुर्ते का भी मिल जाएगा। और मेरा चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब करें, आई बेल बटन को प्रेस करें। और साथ में बनाया है मैंने एक अपनी silk Saree Blouse, वो भी सादा ब्लाउज है, बिल्कुल गोल गले का। पसंद आता तो सब्सक्राइब करें। ब्लाउज मेरा बिल्कुल सिंपल और गोल गले का है और ब्लाउज मैं हमेशा सादे पहनती हूँ, कटोरी वाले नहीं पहनती हूँ। और आस्तीन का कपड़ा इसमें बचा था कम, मैंने दो कलर में नहीं बनाया कि दो कलर का फिर फैशन आउट हो जाएगा, तो ये सादे ब्लाउज का फैशन कभी नहीं जाता है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, आई बेल बटन को प्रेस करें। Thank you for watching, thank you so much.